Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों अभी अभी zee5 पर स्ट्रीम हुई sirf Ek bandaa Kafi hai bandaa movie के रिव्यू में आपका स्वागत है। देखो ये फिल्म हर लिहाज से आपको देखनी चाहिए। क्यों देखनी चाहिए मैं आपको बताता हूं। ये फिल्म हमें वो सिखा कर जाती है जो बड़ी-बड़ी किताबें, बड़ी-बड़ी स्पीच हमें नहीं बता सकती, क्योंकि इस फिल्म में हमें ये बताया गया है कि हमें अपने बच्चों को किन के पास पढ़ने लिखने रहने के लिए भेजना चाहिए। जो धर्म के ठेकेदार बैठे हुए हैं, धर्म के नाम पर धर्म को बदनाम कर रहे हैं और उनके नाम पर जो भाई वो बच्चियों का शोषण करते हैं, ये उस मुद्दे पर आधारित है। कहानी आप सब लोगों को पता है, मैं बात करूं एग्जीक्यूशन की, भाई स्मार्ट राइटिंग, स्मार्ट डायरेक्शन और बेहतरीन स्क्रीन प्ले के साथ ये फिल्म आपके सामने आती है। दो घंटे सात मिनट की फिल्म है और शुरू के सीन से लेकर आखिरी सीन तक ये फिल्म आपको बांधे रखती है। इतने जबरदस्त डायलॉग है, बीजीएम एक नंबर है, रियल लोकेशंस पर शूट हुई है जो फिल्म की ऑथेंटिसिटी को बनाती है। रिसर्च टीम ने बहुत शानदार काम किया है और हमें दाद देनी होगी डायरेक्टर की, अपूर्व सिंह की। उन्होंने जो गूदा दिखाया, उन्होंने जिगरा दिखाया है, ऐसे मुद्दे को आप सामने लेकर आए हैं। आसाराम बापू के ऊपर फिल्म बनाई गई है। कहानी है पीसी सोलंकी की, वकील की, जिनका करेक्टर प्ले किया है manojbajpayee साहब ने। अगर ऐसे एक्टर bollywood में मौजूद है ना तो bollywood को कोई हिला नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने जो काम किया है ना वो बेहतरीन से भी बेहतरीन है। उनकी ये एक्टिंग करियर की बेस्ट बेस्ट एक्टिंग है। मैं उनसे पहले आज तक शूल उनकी करियर की बेस्ट फिल्म मानता था, पर यह फिल्म उनके करियर की सबसे बेहतरीन फिल्म बन चुकी है, क्योंकि उन्होंने चेहरे पर जो भाव लेकर आए हैं, डर का भाव, जीतने का अच्छापन, खुशी, डर, ये सब इतने बेहतरीन तरीके से उन्होंने दिखाए हैं कि उनके एक्टिंग का भाई लेवल दिखाता है। और जो फिल्म की स्टार कास्ट है, कंप्लीट स्टार कास्ट, वो भी बहुत जबरदस्त है। आसाराम बापू के कैरेक्टर में जिस बंदे को लिया गया है उसको भाई हूबहू लगते हैं और देखकर मजा आता है, लगता है अंदर से खून खौलता है कि ऐसी कहानी पहले हमारे सामने क्यों नहीं हुई। पांच साल की कोर्ट की हेयरिंग चलती है और वो दो घंटे में दिखाना, इसके लिए बहुत स्मार्ट स्किल्स चाहिए जो उन्होंने दिखाया है। कोर्ट रूम ड्रामा के ऊपर आपने बहुत फिल्में देखी होंगी, पर मैं इतना कह सकता हूं अगर आपने ये नहीं देखा तो आपके सारे कोर्ट रूम ड्रामा फेल हैं। और एंड में जो manojbajpayee साहब भाई क्लोजिंग स्पीच देते हैं ना, वो डायलॉग सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आप सीट से खड़े होकर ताली बजाएंगे और manojbajpayee साहब के पैर छूने का मन करता है। इतनी बेहतरीन अदाकारी की है। ये नहीं देखा तो इस साल कुछ नहीं देखा, जाओ और देखो इससे पहले कि ये बैन हो जाए। और बापू की मार ली कसम से ये कह सकता हूं, ये फिल्म देखकर दिल खुश हो गया, सीना चौड़ा हो गया कि ऐसे वकील मौजूद है हमारे देश में। पीसी सोलंकी साहब, आपको दिल से सैल्यूट है। बाकी वीडियो में इतनी, कुछ अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.